हेलो स्टूडेंट्स, टेंथ क्लास में mathematics में अपने आप को परफेक्ट कैसे बनाएं? ये माना जाता है कि जिस सब्जेक्ट को हम ज़्यादा पढ़ते हैं वह सब्जेक्ट हमारे समझ में अधिक आता है। अगर किसी स्टूडेंट से उसका फेवरेट सब्जेक्ट पूछा जाए तो वह किसी एक पर्टिकुलर सब्जेक्ट का नाम बता देगा। यह भी हो सकता है एक से अधिक सब्जेक्ट्स का नाम वो बता दे। फेवरेट सब्जेक्ट की मीनिंग क्या है? अगर किसी से कहा जाए कि तुम्हारा फेवरेट सब्जेक्ट क्या है, उसने किसी पर्टिकुलर सब्जेक्ट का नाम बता दिया, इसकी मीनिंग क्या है? उस सब्जेक्ट में उसका इंटरेस्ट ज़्यादा है, उस सब्जेक्ट में उसका इंटरेस्ट ज़्यादा है। ये इंटरेस्ट क्या होता है? इंटरेस्ट की मीनिंग कि वो उस सब्जेक्ट को ज़्यादा पढ़ना चाहता है, ज़्यादा अच्छी तरीके से उस सब्जेक्ट में उसका कॉन्सेप्ट क्लियर है। ये कॉन्सेप्ट क्या होता है? कॉन्सेप्ट की मीनिंग यह है कि उस सब्जेक्ट में जो चैप्टर्स हैं उसमें जो वर्ड्स यूज किए गए हैं उस स्टूडेंट को वो वर्ड्स बहुत अच्छी तरीके से आते हैं, तभी तो वो उसको ज्यादा पढ़ना चाहता है, तभी तो वो समझ में आता है, तभी तो उसका कॉन्सेप्ट क्लियर है, तभी तो उसका फेवरेट सब्जेक्ट है। ये सभी वर्ड्स एक दूसरे को कनेक्ट करते हैं। लेकिन जैसा देखा गया है कि mathematics में कुछ चैप्टर्स के हमारे कॉन्सेप्ट क्लियर नहीं हो पाते, तो यहां Citta Classes के थ्रू mathematics की आपको ऐसी क्लासेस दी जा रही हैं जिसमें हर एक चैप्टर का कॉन्सेप्ट आपको जीरो लेवल से क्लियर किया कराया जा रहा है। हर एक चैप्टर का कॉन्सेप्ट कब का जीरो लेवल से क्लियर कराया जा रहा है। जैसे कोई एक चैप्टर हम लेते हैं, मान लो आप सेकंड चैप्टर लेते हो पॉलिनोमियल, तो पॉलिनोमियल क्या होता है, पॉलिनोमियल में कौन-कौन से वर्ड्स यूज होने वाले हैं, उसका एक्सप्लेनेशन, कैसे एक्सरसाइज के क्वेश्चंस आप सॉल्व करेंगे, ये आपको बताया गया। उससे रिलेटेड कौन-कौन से वर्ड्स यूज हो रहे हैं, ये सभी बताया गया। और इसके लिए क्या किया गया है आप जरा समझें। हर एक एक्सरसाइज के, क्योंकि ये आप जानते हैं mathematics में जितने चैप्टर्स हैं उन सभी चैप्टर्स में कई एक्सरसाइजेस हैं। जैसे पॉलिनोमियल एक है तो उसमें टू और थ्री एक्सरसाइज, ठीक है, किसी में फोर एक्सरसाइज, तो इस तरह से कई एक्सरसाइज हैं। हर एक, एक चैप्टर के हर एक एक्सरसाइज से पहले एक इंट्रोडक्शन लेक्चर दिया गया है, एक इंट्रोडक्शन लेक्चर दिया गया, इंट्रोडक्शन क्लास। उस इंट्रोडक्शन क्लास में उस एक्सरसाइज से रिलेटेड सारे स्टेटमेंट जीरो लेवल से बता दिए गए।
अब जरा सोचो कि अगर कोई स्टेटमेंट हमें जीरो लेवल से बताया जा रहा है तो क्या उस चैप्टर को समझना हमारे लिए आसान नहीं हो जाएगा? जरा सोचो, उस चैप्टर को समझना हमारे लिए आसान नहीं हो जाएगा? और यह भी सोचो कि अगर यही जीरो लेवल की क्वांटिन्यूटी सारे चैप्टर्स के सारी एक्सरसाइज में हमें मिलती रहे तो क्या पूरा mathematics पढ़ना आसान नहीं हो जाएगा? ठीक है, यही Citta Classes में जो आपको क्लासेस दी जा रही हैं इसी के बेस पर दी जा रही है और इस उम्मीद से दी जा रही है कि आप सभी टेंथ क्लास में mathematics में अपने आप को परफेक्ट बना लें। एक मैं छोटा सा एग्जांपल दे रहा हूं, जैसे पॉलिनॉमियल अगर हम ले लें तो पॉलिनॉमियल की मीनिंग क्या है? पॉली और नॉमियल ये दो अलग-अलग वर्ड्स हैं, तो इससे जो क्या-क्या बनता है, कौन-कौन से वर्ड्स रेज होते हैं, पॉलिनॉमियल बना कैसे, ठीक है, कितने वेरिएबल्स यूज किए जा रहे हैं, तो ये सारे वर्ड्स इसमें हैं। बिल्कुल जीरो लेवल। आपने पहले किसी का mathematics में नहीं पढ़ा है, इंटरेस्ट कुछ नहीं है, नहीं हमारे समझ में आता है, बिल्कुल कोई फर्क नहीं पड़ता। आपको उसी तरह से बताया जा रहा है जिस तरह से टू क्रॉस टू, जैसे बेबी क्लास के स्टूडेंट्स को बताया जाता है, two cross two baby class के स्टूडेंट्स को तो नहीं, लेकिन जहाँ से स्टूडेंट्स पढ़ना mathematics शुरू करते हैं वहाँ से तो टू क्रॉस टू आ ही जाता है। ठीक है, तो उसी तरह से ये बताया गया है। आपने पहले पढ़ा है, नहीं पढ़ा, इंटरेस्ट है नहीं है, doesn't matter. Trigonometry, trigonometry word की ओरिजिन कहाँ से हुई, कौन कौन से वर्ड्स इसमें यूज होने वाले हैं, सबका पहले डिटेल्स, फिर उसके बाद एक्सरसाइज के क्वेश्चन। अगर आप इंट्रोडक्शन क्लासेस जो भी हर एक चैप्टर के हर एक एक्सरसाइज से रिलेटेड दी जा रही है उसको अच्छी तरह से कर लें तो एक्सरसाइज के सारे क्वेश्चंस आप इजीली अटेम्प्ट कर सकते हैं, आपको कहीं किसी दूसरे से हेल्प लेने की जरूरत नहीं पड़ेगी। और एक अच्छी बात और भी है, मान लो उस चैप्टर के उस पर्टिकुलर एक्सरसाइज से पहले आपने इंट्रोडक्शन क्लास पढ़ लिया, देख लिया अच्छी तरह से, आपका कॉन्सेप्ट भी क्लियर हो गया, आपने उस एक्सरसाइज के क्वेश्चंस को करना शुरू कर दिया। एक किसी क्वेश्चन पर आप रुक गए, आपके समझ में नहीं आया, तो हमने Citta Classes में किया क्या है, जो क्लासेस आपको दी जा रही है उसमें हमने किया क्या है कि हर एक चैप्टर के हर एक एक्सरसाइज के कंप्लीट सॉल्यूशन का एक्सप्लेनेशन दिया है, कंप्लीट क्वेश्चंस के सॉल्यूशंस को दिया गया है विद एक्सप्लेनेशन। तो जब भी आपको किसी क्वेश्चन को सॉल्व करने में कंफ्यूजन हो, कोई प्रॉब्लम हो, आप तुरंत उस वीडियो को देख लें, उससे रिलेटेड वीडियो को देख लें, उसमें क्वेश्चन आपको मिल जाएगा, सॉल्यूशन, एक्सप्लेनेशन, आप उसे क्लियर कर लें। और ये भी आपके समझ में उस केस में आ जाएगा कि हमने गलती कहाँ की थी, अच्छा ये स्टेप में हमारी थोड़ी सी गलती हो रही थी, हाँ ये ठीक है, अब हम आगे कंटिन्यू कर लें। और जब तक आप एक्सरसाइज के क्वेश्चंस को करते हैं तब तक आपको उसे देखने की भी जरूरत नहीं होगी। इंट्रोडक्शन क्लास के बेस पर सारे क्वेश्चंस करते चले जाएं। और इस तरह से अगर आप करते चले जा रहे हैं तो वन बाय वन सभी चैप्टर्स आप इजीली सॉल्व कर सकते हैं। और ये हम अच्छी तरह से जानते हैं कि जब हम पूरे बुक के सारे क्वेश्चंस को सॉल्व कर लेते हैं तो क्या अपने आप को फील करते हैं, बड़ा प्राउड फील होता है, नहीं कह रहे हमसे तो सारे क्वेश्चंस हो जाते हैं, एक दो बार प्रैक्टिस कर लेंगे तो फिर क्वेश्चन देखते ही बता देते अरे ऐसे ऐसे कर लो हो जाएगा। हम कभी-कभी होता है क्लास में जाते हैं, अच्छा कोई स्टूडेंट अगर ऐसा कर देता है तो उसके लिए थोड़ा सा रिस्पेक्ट बढ़ जाता है, नहीं होता ऐसा कह रहे इसको तो सारे क्वेश्चंस आते हैं, हमें भी अगर कोई प्रॉब्लम होती है तो हम इसी स्टूडेंट से पूछना चाहते हैं, वो कह देता है अरे भाई ऐसे ऐसे कर लिया जाएगा। कितना अच्छा हो कि अगर उसी जैसा हम भी बन जाए, ठीक। तो इस तरह से आप Citta Classes के ऐप को डाउनलोड करें, उसमें कुछ फ्री क्लासेस हैं, इंट्रोडक्शन क्लासेस भी हमने कुछ फ्री दी हैं, आप पहले उसे देखें, आपके समझ में आ जाएगा अच्छी तरह से, और आप उसके बेस पर एक्सरसाइज भी करें, तब आप इसे आगे कंटिन्यू करें।